नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे डेट ऑफ एग्जिट के बारे में और जानेंगे कि डेट ऑफ एग्जिट क्या होती है और pf अकाउंट में डेट ऑफ एग्जिट कब और कैसे अपडेट होती है। तो आज के इस वीडियो में डेट ऑफ एग्जिट से जुड़े ऐसे ही कुछ पॉइंट है जिनके बारे में हम जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। पहले बात कर लेते हैं कि डेट ऑफ एग्जिट क्या होती है। तो इस सवाल का जवाब अगर एक लाइन में दिया जाए तो वो ये होगा कि डेट ऑफ एग्जिट यानी कि जॉब छोड़ने की तारीख। लेकिन अगर इसे डिटेल में समझा जाए तो जिस तारीख को आप अपनी जॉब से रिजाइन देते हैं, यानी कि जिस तारीख को आप अपनी जॉब से एग्जिट करते हैं, उस तारीख को डेट ऑफ एग्जिट कहते हैं। और pf अकाउंट में इसी डेट ऑफ एग्जिट को अपडेट करना पड़ता है। और pf अकाउंट में डेट ऑफ एग्जिट अपडेट होती है जॉब छोड़ने के दो महीने के बाद, यानी कि जिस तारीख को आप अपनी जॉब छोड़ते हैं, जिस तारीख को आप अपनी जॉब से रिजाइन देते हैं, उस तारीख के दो महीने के बाद ही आपके pf अकाउंट में डेट ऑफ एग्जिट अपडेट होगी। और pf अकाउंट में डेट ऑफ एग्जिट को एम्प्लॉयर और pf मेंबर्स ये दोनों ही अपडेट कर सकते हैं। एम्प्लॉयर आपके जॉब छोड़ने के दो महीने के बाद ही आपके pf अकाउंट में डेट ऑफ एग्जिट को अपडेट कर सकता है। लेकिन अगर आप अपने pf अकाउंट में डेट ऑफ एग्जिट को अपडेट करना चाहते हैं तो आप जॉब छोड़ने के दो महीने के बाद ही अपने pf अकाउंट में ऑनलाइन डेट ऑफ एग्जिट को अपडेट कर पाएंगे। तो जॉब छोड़ने के दो महीने के बाद में आप अपने pf अकाउंट में डेट ऑफ एग्जिट को अपडेट कर सकते हैं। और pf अकाउंट में डेट ऑफ एग्जिट अपडेट होने के तुरंत बाद ही आप pf अकाउंट का पूरा पैसा निकालने के लिए ऑनलाइन क्लेम भी कर सकते हैं। अब जैसा कि मैंने बताया कि pf अकाउंट में डेट ऑफ एग्जिट को हम ऑनलाइन अपडेट कर सकते हैं, तो डेट ऑफ एग्जिट को अपडेट करने की प्रोसेस क्या है इसके बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो उसके लिए मैंने कंप्लीट वीडियो ऑलरेडी बना दिया है। उस वीडियो का लिंक आपको ऊपर आई बटन पर मिल जाएगा। लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि pf अकाउंट में डेट ऑफ एग्जिट गलत अपडेट हो जाती है, और जब pf अकाउंट में डेट ऑफ एग्जिट गलत अपडेट होती है तब हर एक pf मेंबर्स का यही सवाल होता है कि अब इस गलत डेट ऑफ एग्जिट को कैसे सही करवाएं। तो डेट ऑफ एग्जिट को कैसे सही करवाते हैं इसके बारे में बताने से पहले मैं आपको ये बता देता हूं कि pf अकाउंट में गलत डेट ऑफ एग्जिट अपडेट होने से क्या नुकसान होता है। तो देखिए, जैसा कि मैंने अभी आपको ये बताया है कि pf अकाउंट में डेट ऑफ एग्जिट अपडेट होने के बाद में आप अपने pf अकाउंट का पूरा पैसा निकालने के लिए क्लेम कर सकते हैं। तो अगर आपके pf अकाउंट में डेट ऑफ एग्जिट गलत अपडेट होती है तो pf का पूरा पैसा निकालने के लिए जो क्लेम आपने किया है वो क्लेम रिजेक्ट हो जाएगा और आपको अपने pf का पैसा नहीं मिल पाएगा। इसलिए अगर आपको अपने pf का पूरा पैसा चाहिए तो आपके pf अकाउंट में सही डेट ऑफ एग्जिट का अपडेट होना जरूरी है। और अगर आपके pf अकाउंट में डेट ऑफ एग्जिट गलत अपडेट है तो उस डेट ऑफ एग्जिट को आप ऑनलाइन सही नहीं करवा पाएंगे, वो गलत डेट ऑफ एग्जिट आपको ऑफलाइन ही सही करवाना पड़ेगी। और डेट ऑफ एग्जिट को ऑफलाइन सही करवाने के लिए आपको जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म की जरूरत पड़ेगी।
अब जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म के जरिए pf अकाउंट में गलत अपडेट हुई DATE OF EXIT को किस तरह से सही करवाते हैं, उसके लिए मैंने कंप्लीट वीडियो ऑलरेडी बना दिया है। उस वीडियो का लिंक आपको ऊपर आई बटन पर मिल जाएगा। अब DATE OF EXIT से जुड़ी कुछ और भी जानकारियां हैं जिन्हें आपको जानना चाहिए, जैसे कि pf अकाउंट का पूरा पैसा निकालने के लिए pf अकाउंट में DATE OF EXIT का अपडेट होना जरूरी है। इसी के साथ में आप pf ट्रांसफर भी तभी कर पाएंगे जब आपके pf अकाउंट में DATE OF EXIT update होगी। यानी कि अगर आपने एक से ज्यादा कंपनियों में जॉब की है तो आपको अपनी सभी पुरानी कंपनियों के pf का पैसा अपनी नई कंपनी के pf अकाउंट में ट्रांसफर करना पड़ेगा। तो आप जितनी भी पुरानी कंपनियों के pf का पैसा ट्रांसफर करेंगे उन सभी कंपनियों के pf अकाउंट में DATE OF EXIT का अपडेट होना जरूरी है, तभी आपकी पुरानी कंपनी के pf अकाउंट का पैसा ट्रांसफर हो पाएगा। तो ये थी कुछ जानकारियां DATE OF EXIT के बारे में जिन्हें आपके लिए जानना जरूरी था। उम्मीद करता हूं दोस्तों इस वीडियो के जरिए DATE OF EXIT से जुड़े लगभग सभी सवालों का जवाब आपको मिल चुका होगा। लेकिन अगर इन सवालों के अलावा आपके DATE OF EXIT से जुड़े कुछ और भी सवाल हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी।